दोस्तों, आज मैं आपको 2022 the all new Honda Hornet 2.0 का नया अपडेट दिखाने वाला हूँ। दोस्तों, इससे पहले आपने हमारे चैनल में ये कलर देखा था। आज मैं इस बाइक का एक डिटेल रिव्यू देने वाला हूँ, यानी कि एक कंपैरिजन रिव्यू देने वाला हूँ। दोस्तों, सबसे पहले बात करें फ्रंट वाइज़र का, तो फ्रंट वाइज़र पहले जैसा ही है। होंडा का एक स्टिकर एम्बलेम इसमें दिया गया है सामने की तरफ। आप दोस्तों हेडलैम्प काउल का अगर ध्यान दें तो हेडलैम्प के दोनों तरफ आपको एलईडी इंडिकेटर देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी बढ़िया इन द सेगमेंट है। और फुल्ली एलईडी हेडलैम्प आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। और फ्यूल टैंक का बात करें तो 12 लीटर का फ्यूल टैंक इसमें देखने को मिलता है, जिसके सामने आपको की का स्लॉट देखने को मिल जाएगा। फ्यूल टैंक के दोनों तरफ ग्राफिक्स वर्क आपको देखने को मिल जाएगा। हॉर्नेट का ब्रांडिंग आपको अभी गोल्डन कलर में देखने को मिल जाएगा, जो पहले वाइट कलर में आता था। उसके साथ साथ 2.0 का भी ब्रांडिंग साइड में दिया गया है गोल्डन कलर में। अब जो टेल काउल है, पीछे का जो काउल है उसमें आपको ग्लॉसी टाइप फिनिशिंग अभी देखने को मिलता है, जो पहले मैट में आता था और ब्लैक कलर में अभी देखने को मिल जाता है। और अभी इसमें यूएसडी सस्पेंशन मिल रहा है 2022 से ही इसमें, या फिर आप twenty two, two thousand twenty two model है उस, उससे भी अभी आपको यूएसडी सस्पेंशन देखने को मिलता है। यूएसडी मतलब अपसाइड डाउन सस्पेंशन आपको फ्रंट के फ्रॉक में देखने को मिल जाता है। टायर का बात करें तो फ्रंट में आपको 110 बाई 70 साइज़ का 17 इंच वाला ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है और यूएसडी फॉक फ्रंट में देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी बढ़िया आपको सस्पेंशन दे देता है और काफ़ी बढ़िया स्टेबिलिटी आपको दे देता है। पीछे आपको स्प्रिंग टाइप मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाता है। सिंगल चैनल एबीएस के साथ ये बाइक आता है। फ्रंट एंड पीछे दोनों ही तरफ आपको डिस्क ब्रेक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और एमआरएफ का टायर इसमें यूज़ होता है। और अगर आप ठीक से गौर करें तो एक रिम स्टिकर भी इसमें दिया गया है, जो कि हल्का ग्रे कलर का इसमें देखने को मुझे लग रहा है। टायर काफ़ी चौड़ा है, यानी कि front tyre in on this segment काफ़ी चौड़ा मैं आपको कहूँगा। पीछे के टायर का बात करें तो पीछे आपको 140 बाई 70 साइज़ का 17 इंच वाले ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। पीछे का भी जो टायर है उसमें भी आपको रिम स्टिकर देखने को मिलता है, थोड़ा हल्का हल्का ग्रे एंड हल्का ब्लू कलर का। पीछे आपको डिस्क ब्रेक मिलता है, एबीएस का कोई ऑप्शन पीछे नहीं है क्योंकि सिंगल चैनल एबीएस गाड़ी है। और एक मस्कुलर सा टाइनी इसमें आपको एग्जॉस्ट पाइप दिया गया है, जिसका एग्जॉस्ट साउंड भी काफ़ी रिफाइंड है। अब दोस्तों बात करें इंजन का, तो 184.2 सीसी का इसमें आपको single cylinder four stroke engine मिलता है, जो कि लगभग 17 पीएस का पावर एंड 16 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको जनरेट करके देता है। इंजन काउल इसमें दिया गया है, काफ़ी बढ़िया, जो आपको रिफाइनमेंट दे देता है। फाइव स्पीड गियर बॉक्स इस बाइक में आता है and side stand engine cutoff इस बाइक में ऐड हुआ है। प्राइस का बात करें तो लगभग 1.62 लैक्स इस बाइक का प्राइस है। बहुत सारे कलर में ये बाइक अवेलेबल अभी मार्केट में मिल जाए। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्त दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर।